Please subscribe my channel and click the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। और दोस्तों ये भी बहुत ज़रूरी है कि स्वस्थ रहें। जो भी मेरे व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, जहाँ भी हैं, अपने आप का बहुत बहुत ख्याल रखना। कोरोना फैल रहा है चारों तरफ। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हम आज की अपनी वीडियो की। काफ़ी दोस्तों कॉल्स आ रहे हैं जो मैंने बिंदी वाली वीडियो बनाई है कि आपने हमारे हमारे जन्म तारीख का तो बताया ही नहीं कि हमें कौन सी बिंदी किस कलर की लगानी चाहिए, हमारी जो जन्म हमारी जो राशि है उसके मुताबिक हमें कौन सी बिंदी लगानी चाहिए। तो काफ़ी सारे सवाल आ गए मेरे पास। काफ़ी लोग कमेंट्स कमेंट बॉक्स में भी पूछ रहे हैं, काफ़ी लोग कॉल करके भी पूछ रहे हैं। तो मैंने सोचा इसके लिए मैं और भी वीडियो अपलोड करूं ताकि आपको पूरा पूरा समाधान मिल जाए। और ये दोस्तों बिल्कुल फैक्ट बात है, बिल्कुल हकीकत है। जो आपकी जन्म तारीख है, जो आपकी राशि है, उसके स्वामी ग्रह होते हैं और स्वामी ग्रह का एक अपना कलर होता है। जो आपके स्वामी ग्रह है, आपके इष्ट देव में काफ़ी दोस्तों पहले भी वीडियो बना रखी है, जन्म तारीख के ऊपर से जाने आपके आप अपने इष्ट देव को। तो ये जो चीज़ें हैं दोस्तों बहुत बहुत मायने रखती हैं। आप देखना जैसे जैसे कि मुरारी बापू हैं, वो हमेशा ब्लैक कलर की ही बिंदी लगाएंगे। कितने ही साधु संत आप देखना, उनका कलर फाइनल होता है कि वो उसी कलर की बिंदी लगाते हैं। तो क्यों ऐसा होता है, वाई? उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है। जो आपकी जन्म जो आपकी जन्म तारीख है, उसके जो स्वामी है, उनका जो ग्रह है, उनका जो कलर है, उनका जो स्वभाव है, सब कुछ प्रकृति निहित होता है। अगर आप अपने स्वामी ग्रह के मुताबिक अपना अपने अगर आप वस्त्र पहनते हैं, अपना जो स्वामी ग्रह है आपका, उन्हीं के मुताबिक मुताबिक यदि आप घर के अंदर चीज़ सामान लाते हैं, यदि आप बिंदी लगाते हैं, जो भी कुछ आप काम करते हैं, आपके घर की जो सजावट करते हैं, अपने स्वामी ग्रह के मुताबिक करें, तो दोस्तों आपकी सफलता को कोई रोक नहीं सकता है। ये जो बिंदी लगाने का मैंने बिंदी लगाने वाली जो मैंने वीडियो बनाई, इसीलिए ताकि आप अपने स्वामी ग्रह का जो कलर है उसे पहचान करके यदि आप बिंदी लगाते हैं तो दोस्तों आपकी सफलता को कोई रोक नहीं पाएगा। आपका जो मानसिक आपकी जो मानसिक स्थिति है वो भी बहुत पावरफुल हो जाती है, शांत होती है। जिस फील्ड में आपको प्रगति चाहिए उस फील्ड में आपको प्रगति मिलने लग जाती है। जो भी आप सोचते हैं वो आपका आपके काम होते हैं, क्योंकि आप अपने स्वामी ग्रह से स, आपका स्वामी ग्रह आपसे संतुष्ट होता है और आप भी आपके स्वामी ग्रह से जुड़ी हुई चीज़ें ही यूज़ कर रहे हैं अपनी लाइफ में। तो दोस्तों आज कुछ जन्म तारीखें हैं जिनके बारे में बताने जा रही हूँ, बहुत ध्यान से सुन लेना दोस्तों। जिनकी जन्म तारीख एक है, दस है, उन्नीस है और अट्ठाईस है, दोस्तों ये जातक, ये व्यक्ति अगर लाल बिंदी लगाते हैं, जो पुरुष है <clears throat> पुरुष है वे भी <clears throat> लाल तिलक लगाते हैं, तो बहुत ही उन्हें सफलता मिलेगी। हर फील्ड में उन्हें सफलता ही मिलेगी। आप पूजा करते हो, पूजा के बाद हमेशा अपनी बिंदी को हाथ में लेकर के जो महिलाएं हैं थोड़ा सा अपने स्वामी ग्रह का ध्यान करें और उस बिंदी को लगाएं। आप देखेंगे कितना बड़ा परिवर्तन आपकी लाइफ में आ जाता है। लाल कलर की बिंदी दोस्तों आपको लगानी है जिनके जन्म तारीख है एक, दस, उन्नीस और अट्ठाईस। बहुत ध्यान से सुन लेना, ये सारे ही जातक लाल बिंदी लगाएं, इससे इनका प्रोग्रेस बहुत जल्दी हो जाएगा। दूसरा दोस्तों, जिन जातकों की जन्म तारीख दो है, ग्यारह है, उनतीस है और बीस है, मतलब कि दो, ग्यारह, बीस और उनतीस, मतलब जिनका मूलांक दो का आ रहा है। बहुत ध्यान से सुन लेना दोस्तों, दो, ग्यारह, बीस और उनतीस, ये सारे ही जातक सफ़ेद बिंदी लगाएं। अब आप लोगों को ये प्रश्न उठेगा कि सफ़ेद बिंदी तो सूट नहीं होती है, तो मैं ये कहूँगी दोस्तों कि आप जो भी कलर की बिंदी लगाते हैं आप उसे लगाएं, या तो उसके बीच में आप थोड़ा सा वाइट कलर का डॉट करें, या जो भी आप बिंदी, जैसे आप रेड बिंदी लगाते हैं तो उसके नीचे एक छोटी सी सफ़ेद बिंदी अवश्य ही लगाएं। बहुत बहुत दोस्तों बहुत परिवर्तन आ जाएगा आपकी लाइफ में, क्योंकि आपका जो मूलांक है वो दो का है। आपके जो देवता हैं दोस्तों वो भी शिव जी हैं। आपका जो कलर है दोस्तों, आपका जो भाग्यशाली कलर है, जो आपके भाग्य को उदित कर देगा कलर, वो भी वाइट है। आप वाइट कपड़े पहनते हैं, वाइट बिंदी लगाते हैं, तो दोस्तों आप हर जगह जहाँ भी जाएंगे आपको सफलता मिलती रहेगी। और जो इसके पहले दोस्तों मैंने बताया है एक, दस और उनतीस तारीख, अट्ठाईस तारीख और उन्नीस तारीख, ये जातक दोस्तों जिन्हें मैं लाल बिंदी बता रही हूँ, ये भी यदि लाल वस्त्र पहनते हैं और शक्ति की पूजा करते हैं तो इनकी प्रगति को भी दोस्तों कोई रोक नहीं सकता है। तो दोस्तों जो मैं मूलांक बता रही हूँ, जो लाल बिंदी जिन्हें बता रही हूँ, वे यदि लाल कपड़े पहने और शक्ति की पूजा करें और सूर्य की पूजा करें, शक्ति और सूर्य सफल हो जाएंगे। जिनकी जन्म तारीख दोस्तों मैंने दो की बताई है, दो, ग्यारह, उनतीस, ये दोस्तों ये लोग यदि वाइट वस्त्र पहनते हैं, वाइट बिंदी लगाते हैं, तो समझिए ज़िंदगी में सफलता इनके चरण चूमती है। बहुत ही साधारण बातें हैं दोस्तों, लेकिन समझ लेने जैसी है, क्योंकि यही चीज़ें हैं जो आपको लाइफ में सफलता दिलाती हैं। बहुत ध्यान से दोस्तों, दो, ग्यारह, बीस, उनतीस, ये चार आंकड़े, ये चार मूलांक जिनके हैं वे सारे ही वाइट बिंदी को पसंद करें, ठीक है।
अब दोस्तों हम बात करते हैं तीन मूलांक की। तो दोस्तों जिनकी भी जन्म तारीख तीन है, बारह है, इक्कीस है और तीस है, बहुत ध्यान से दोस्तों सुन लेना, जिनकी भी जन्म तारीख तीन है, बारह है, इक्कीस है और तीस है, ये सारे ही जातक गुरु ग्रह से जुड़े हुए हैं। इन्हें पीली बिंदी लगानी चाहिए, पीले वस्त्र ही धारण करने चाहिए, जिससे ये उत्तरोत्तर सफल होते जाएंगे लाइफ में और इनकी जो मानसिक स्थिति है वो भी मजबूत बनती जाएगी। इनका भौतिक और आध्यात्मिक दोनों ही विकास हो सकता है, जो भी तीन के मूलांक के हैं। अब यदि आपको आपको पीली कलर की बिंदी नहीं लगानी है, आप लाल ही बिंदी लगाते हैं, तो मैं फिर से बताऊं कि लाल बिंदी के नीचे आप छोटी सी पीली बिंदी अवश्य ही लगाएं। तो दोस्तों ये आप इतना सिर्फ करें, ये जो ये मूलांक एक, मूलांक दो और मूलांक तीन, इनकी जो भी जन्म तारीखें हैं, आज मैंने इनके जन्म तारीख के अनुसार इनके जो राशि के स्वामी हैं, इनके जो देवता ग्रह हैं, उसके मुताबिक बताया है कि कौन सी बिंदी आपकी आपकी जो किस्मत है दोस्तों उसको चमका देगी। इसके बाद दोस्तों अगली वीडियो में, क्योंकि एक वीडियो में दोस्तों सब कुछ संभव नहीं हो पाता है बताना, तो अगली वीडियो में दोस्तों मैं आगे के मूलांकों की जानकारी दूंगी, जिनके जन्म जिनके मूलांक चार हैं, पाँच हैं, छः हैं, उनके बारे में बताऊंगी अगली वीडियो में दोस्तों। तब तक आपको इंतज़ार करना होगा। और हाँ दोस्तों, जो नए व्यूवर्स आ रहे हैं मेरी चैनल पर, मेरी वीडियो में, प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें ताकि मेरी जानकारियाँ आसानी से आप तक पहुँचती रहें। और यदि आपको जानकारियाँ अच्छी लगती है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक अवश्य ही करें, शेयर करें। तो करते रहें दोस्तों। ये सब कुछ समझने में यदि आपको कहीं कोई तकलीफ़ होती है तो पूछे अवश्य। जैसे अभी दोस्तों आपने बिंदी को लेकर के काफ़ी काफ़ी मुझसे सवाल पूछे, तो ये वीडियो मैंने बना करके डाली है, आप इसको ध्यान से देख लें, समझ लें। आगे के जो मूलांक रह गए हैं मैं फिर से बता दूं, उनकी वीडियो मैं बाद में अपलोड करूंगी, उसे भी दोस्तों ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो करते रहें दोस्तों, खुश रहें। जय श्री कृष्णा।